सर्व मांगल मांगल ये शिवे सरवार्थ सादिके शरन्ये त्रयम्बके गवरी नारा एनीनु मुस्तिते जय माता दी सिंग राशी वालो राशी फल पंचांग में आपका स्वागत है 18 और 19 फरवरी 2023 सिंग देनिक राशी फल में सबसे पहले जानते हैं देनिक पंचांग के बारे में सिंग राशी वालो 18 फरवरी फालगुन महाकृष्ण पक्षकी त्रयोदशी तिथी है शनीवार का दिन है और इस दिन महाशिवरात्री भी है और शनी त्रयोदशी है साथ में सरवार्थ सिद्धी योग भी है नक्षतर होगा उत्रा साड़ा व्यतिपात नामक योग बन र रहा है चंद्रमा का संचार मकर राशी में और सूरिय का कुम राशी में हो रहा है सिंग राशी वालो अविजीत मुरत का समय है दो पहर 12.13 मिर से लेकर 12.58 मिर तक वही राहुकाल सुबह 9.00rov मेर से लेकर सुबह ग्यारा बचकर ग्यारा मेर तक रहेगा उनिस फरवरी कृष्ण बख्ष की चतुर दशी तिती रहेगी रविवार का दिन है दर्श अमावस्या उनिस फरवरी को रहेगा सिंग राशी वालो श्रवन नक्षत्र होगा वरियान नामक योग बन रहा है के समय कोई भी नयाव शुबकार न करें विगना सकती तो चली बात करते हैं राशी फलकी सिंग राशी वालो 18 फरवरी महा शिवरात्र ही है भगवान भोले नात की कृपा दृष्टी रहेगी सिंग राशी वालो के उपर जिससे नौक्री और व्यापार्वे तरक्की के यो योग बन रहे हैं साथ ही योजनाय और रन नेतियां जो हैं आपकी सफल रहेंगी जो लोग नौक्री को लेकर परिशान चल रहे थे उन्हें कोई अच्छी खबर मिल सकती है साथ ही पदुलती के साथ साथ इंक्रिमेंट का भी योग बन रहा है छात्रों की अधी बात करें स समय रहने वाला खास करके अगर आप परिशा की त्यारी कर रहे हैं तो आने वाले समय में कोई शुब समाचार आपको मिल सकता है वही सरकारी नौक्री की त्यारी में जो सिंगराशी के जातक जुटे हैं उनको भी कोई खुश खबरी मिल सकती है परिशाओं में बहतर रहेगी जीवन साथी का सहयोग आपको मिलेगा अपने परिवार वालों के साथ आप समय वितीत करेंगे भगवान भोले नात की क्रिपाद रिष्टी सिंगराशी वालों पर ये अचानक से लाब का योग बन रहा है साथ ही वाहन यदि आप खरीदना चाहते हैं या मकान खर और साथ ही अगर आपको विवसाई करते हैं तो लाब का प्रबल योग आपके लिए बन रहा है आगर हम हम ए रिलेशनिशिपक के बात करें तो जो लोग सिंग राशे के जाह तक विवाहत हैं जीवन साथ ही के कोई आप सर्प्राइज प्लान कर सकते हैं और साथ ही जो के प्रिस्ताव आपको मिल सकते हैं प्रेम जीवन में आपके लिए समय बहुत ही अनुकुल है एक दूसरे के साथ आप समय व्यतीत करेंगे वहीं परिवाल वालों के साथ अपने मित्र के साथ किसी धालमिक स्थान पर आप जाने के बारे में प्लैन कर सकते हैं ऐसा योग बन सकता है हलाकि यात्रा करने से आप ये दू दिन थोड़ा सा टाले तो आपके लिए अच्छा रहेगा वहीं आप ठकान और तनाव थोड़ा सा महसूस कर सकते हैं क्योंकि बहुत ही भागदार वाला समय हो सकता है इसके अलावा सकरातमक बदलाव अपने घर में अपने कारस् पुराना मामला चल रहा है तो वह भी सुलट सकता है ऐसा योग बन रहा है सिंग राशी वालो ये दो दिन आपके लिए बहुत ही शुब रहने वाला है आप भगवान शिव की पूजा आप शिवरात्तरी के दिने जरू करें भगवान शिव को आप दूद दही चर्नामरित बेलपत्र गंगाजल भांग धतुरा अकवन का फूल उन्हें जरूर चड़ाएं और इसके अलावा आप उम्न महशिवाय का जाब करें इससे आपको लाब होगा आपके जीवन से फिग्न बाधाएं दूर होंगे और आपके जीवन में सुक समर्दी बढ़ेगा सिंग आश आज के लिए बस इतना ही आशा करते हैं आप कमेंट करेंगे वीडियो को लाइक शेयर चानल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूले आप से विदा लेते हैं फिर मिलेंगे अगले राशी फलकारी क्रम में तब तक के लिए आग्या दे आपका दिन शुब हो जै श् नमान